सीएम ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने कहा कि पश्चिम बंगाल सरकार ऐसे मुश्किल दौर में मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय को कार्यमुक्त नहीं कर सकती और ऐसे समय में दिल्ली नहीं भेजा जा सकता। ममता ने पीएम मोदी से फैसले पर फिर से विचार करने को कहा। चक्रवाती तूफान यास थम चुका है, लेकिन पश्चिम बंगाल में इसका सियासी असर देखने को मिल रहा है। राज्य के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर फैसले पर फिर से विचार करने को कहा। पश्चिम बंगाल के मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय को दिल्ली बुलाने के केंद्र के आदेश को असंवैधानिक करार देते हुए राज्य के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर आदेश वापस लेने का अनुरोध किया। बनर्जी ने यह भी कहा कि सरकार बंदोपाध्याय को कार्यमुक्त नहीं कर रही। बनर्जी ने प्रधानमंत्री को भेजे पांच पन्नों के पत्र में मुख्य सचिव को तीन महीने का सेवा विस्तार दिए जाने के बाद उन्हें वापस बुलाने के केंद्र सरकार के फैसले पर पुनः विचार करने का अनुरोध किया।